हजारों मुसल्मान ओरते जो कभी सिंदूर नहीं लगाती मंगल्सुत नहीं पैंती पायल नहीं पलती तो क्या वो खाली प्लोट है दिर अंदर शास्त्री को इतना चक्पल मारेंगे ना गीनेंगे ना बाबाजी का प्रताब अभी पचास जाला कंसिट्विश में फैल चुक बाबा को लेकि एक भाइने बहुत आच्छी बढ़िया एक रॉस्टी वीडियो मनाया है जो रुष्ट वीडियो हम भी देखने जा रहा हो तो दुस्तों वीडियो क्लिप को आगे देख पाएंगे आप लोग आपको बहुत इंटेटेंबेंट मिलेगा वीडियो देखने स कि अपाइंगे तो हे दोस्त के से अब साव वाई होप कि अप लुग मत अच्छी होंगे तो मेरे दोस्त आज की वीडियो में मैं बात करना वाला हूं बंदर वाले बाबा के बारे में जिनको बगेसार वाले बाबा बोला जाता है यह परचे से बहुत मसूर है, ये लोगो लोगों को बसी बताते हैं कि तुम्हारे परती क्या नाम ये अई सब यही बताते हैं जो की स्वेद्स мल लाएत sias बचाहा दी प्रतर हो अरे बाबाजी ये छोटे बच्चे का चस्मा छीन के आप क्या दिखाना चाहते हो कैसे लग रहे हो बिल्कुल चूतिया लग रहे हो चूतिया भी ने लग रहे हो चटक चूतिया लग रहे हो ठीक है अचा मान लो मांग का सिंदूर ना भरा हो गले में मंगल सूत्र ना हो तो तो मैं किसी लड़की से ही जवाब दिलाऊंगे तो आओ कन्या बाबाजी को जवाब पूछ रहे बाबाजी का जवाब दो कुछ अगर आपके घर में लड़की है इसका मतलब वह भी खाली पलट है और उसको भी लोग रोजिस्टर करवाएंगे कैसे हो सालो कैसे हो अमरे दोस्त लोग हरे बाबा जी को तोड़ा तोड़ा यो ओडियंस को की तोड़ दिया कि चपल में आके माल गी तुम्हें दोस्त लोग बतारो उल्टा सिधा कमेंट मत करना वहन्ना आपके भी घर पे प्लोट खाली होगा बाबाजी की यादद कहीं भी उंगली कर देना तो बाबा जी ने कहीं भी उंगली कर दिया और मंगल सूत्र सिंदूर के बाहरे में कुछ बता दिया बाई तो भवाल हो गया बाबा जी उंगली करना बंद कर दो अरे बंदर वाले बाबा इन्हीं लोगों के वज़े से आप बने हो इन्हीं लोग को आप अच्छूत बोल रहे हो अगर ये लोग आपके दर्मार में आना बंद कर दे तो आपका धंदा पानी सब बंद हो जाएगा घर पे बैठ के मच्छी हडा होगे ऐसे अरे चाचा जी गए वो तो ठीक है चाचा जी अच्छूत हो गए अगर वही चाचा जी पचास जार के गड़ी निकाल के दे कि लो जी बाबा जी ओ आपकी सरण में मैं रखने आया हूँ तो बाबा जी आलगी स्वागत करेंगे क्योंकि वो पचास जार गड़ी जो लेके रा आए ना उनके लिए तब वो अच्छूत नहीं होंगे यह बड़ी अच्छी बात कहीं है और मारू और सर में मारू अब सर में भड़ा भड़ मारू अच्छे सर भगो एक लो एक तरह पट्र ना लाए बस यही एक्टिंग देखके मेरा मन करता है कि गाय के मूत में जाकर मै मैं खुद मर जाओं यह कौन सी एक्टिंग है कौन सा बाबासीर बाबाजी फैला रहे हैं मुझे भी बता दो यही तो काम हम छोड़के मैं बाबाजी के सरन में जाता हूं कि बाबाजी आलागी फिल्म लगा के रखते यही फिल्म देखने में तो बंजा आता है और बाबा खुलना रुपईया चांदी के रुपईया सोने के रुपईया करधोनी मंगल सूत अंगूठी और चैन लोगाई लरका भर छोड़के सब हमाएं नाओ करवा सकते अरे गान भी भोल दो वह भी ले लो आप ऐसे भक्त बढ़ेगी आप जो मांगो गई वह दे देंगे प्रो आप तो आपका है आप तो बाबा है आप तो भगवान से कंपेर किया जाने है वो भी भगवान वी उपर चे रो रहा होगा किसको पैदा कर दिया जमिन पर कि मेरी जगा लेके घूम रहा है वो कैसे हो आप सुभी बहुत बुरे हैं हम लोग आप कैसे हो ये बताओ आपको तो धंधा पानी चल रहा होगा ना बढ़िया मेरा कुछ नहीं चल पा रहा है आप कुछ ऐसी सक्ति फेक के मार दो कि मेरा भी धंधा पानी बढ़िया चलने लगे बस परभू आपसे यही किरप है कि कुछ सक्तिया मेरे भी फेक के मार दो मेरा भी धंधा पानी कुछ चलने लगे आज कथा कच्छतुर्त दिवस है ठाकुर जी का महुत्सोय यहां दरबार लग रहा है दो दिवस का हॉल में खूब भीड़ आ गई है भक्तों के पागलों की यहां खूब फौज खड़ी हो गई है पागली पागल चुड़ रहे हैं यहां रिकार्ड तूट गए यह बंदर वाले बाबा पतने क्या क्या आपने भक्तों को कहते रहते हैं कहीं कहते हैं वो पागल है कहीं कहते हैं अच्छूत है फिर भी भक्त जन उनके दरबार में भीड लगाए बैठे रहते हैं अरे भक्तो क्या चाहिए, तमको बेज जिती ज़्यादा अच्छा लगता है एक बार हमारी रामड से बात भूई, बात, फॉन कोल हैं, रामड, आप से बात हुई, नि नि बाबा जी बता दो, रामड का नमबर दे दो, मैं भी बात करना चाहता हू पिलीज और का नंबर दो मुझे रामड का नंबर चाहिए है आप से रामड का नंबर चीए कि Vo seconds डासाननंग इयर क्या हो हैですか वन्होंने क 스न बेखाव सोफ़ालर मॉड़ा हुआत है जाहलो बागेश्वर वाले बोले हमका जी रावार से इतनी सारी बाति यह भाबाजी कि यह बाबा जी अब तो भगवान निकले डिलीड मत पर वाना प्लीज आप तो भगवान निकले आपकी तो पहुंच बड़ी ऊपर हैं गलती हो गई चाहता हूं मैं मतलब बाबा जी ये बाते बोल रहे हैं बाबा जी का सीधा मतलब है कि जो मेरे मुसलिम भाईयों बेहनों है उनको ही वो टार्गेट करके बोलते हैं बाबा जी बताओ चोटा सा बच्चा पैर पकड़ने गया है बाबा जी को बाबा जी से असरबाद भी नहीं दिया जा रहा है और बाबा जी के सुकेल्टी गार्जे वो भगा रहे हैं एसे हैं हमारे बंदर वाले बाबा जी लोग इनको पूझते हैं इससे मैं क्या बोल सकता हूँ भाई किसी को हट नहीं करना चाहता बस भाई मैं ये वीडियो बस entertainment के लिए बनाए कि देखो और कुछ मजे करो कुछ सीखो यार कि बाबा जी ऐसे ऐसे होते हैं अपने तो प्लीज दोस वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट में जरूर बताना अगर वीडियो आप लोगों को पसंद रहे तो प्लीज बाबा जी को सेर भी कर दो थोड़ा लोगों के सामने दिखा भी दो कि बाबा जी कैसे हैं और अगर इस वीडियो पर दस जाल लाइक होते हैं तो मैं अपना पूरा बाल कटवा दूँगा टकला बनके घूमंगा तो बस जादा जादा वीडियो को सेर करो और मुझे टकला देखने के लिए तो बस मैं मिलता हूं उसकी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई